Hello guys and hope you all are doing well. मैं हूं आप लोगों का होस्ट दोस्त पुनीत और गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आप सब लोगों के लिए। अगर आप Sony FX30 या FX3 दोनों में से कोई भी कैमरा एक ओन करते हो तो आप लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी की बात यह है कि सोनी का जो नया फर्मवेयर अपडेट आ चुका है। तो अगर आप FX3 own करते हो तो आपको FX3 में 3.0 जो है वो न्यू वर्जन देखने को मिलता है और अगर आप FX30 use करें तो FX30 में आपको 2.0 का वर्जन देखने को मिलता है। इन दोनों ही वर्जन में बहुत नई चीज़ों का अपडेट आया है। कुछ जो नए फीचर हैं वो मैं आपको रन थ्रू कराऊंगा, साथ साथ में कैसे इसे अपडेट करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको क्विकली मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे ले चलता हूं, जहां पे मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से सॉफ्टवेयर को अपडेट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और सर्च करना है Sony FX3, अगर आपके पास है तो। तो FX3 अभी 30 सर्च हो गया, अपडेट चलो 30 देख लेते हैं। 30 का आ गया, मैं 30 के लिए अंदर जाऊंगा कैमरा में एंड uh, इस लिंक पे क्लिक करूंगा बेसिकली। और अभी एक्चुअली इसका सॉफ्टवेयर डाउनलोड भी हो रहा है, नीचे डाउनलोड पे लगा हुआ है मेरे ऑलरेडी। तो मैं जैसे ही लिंक क्लिक करूंगा मेरे सामने ये चीज़ ओपन होगा पेज, ठीक है। तो वर्जन 2.0 का अपडेट आया। आप ध्यान रखिए, अगर आप FX3 use कर रहे हैं तो FX3 में वर्जन 3.0 का अपडेट है और FX30 use कर रहे हैं तो आपके पास F वर्जन 2.0 का अपडेट है। एक चीज़ ध्यान रखने वाली ज़रूर है, that is के जब आप, अगर आपका कैमरा सपोज करो लेट्स टेक एग्जांपल, अगर आपका कैमरा FX30 है और वो अभी zero point one point zero two version पे है, तो पहले आपको उसे 1.05 पे अपडेट करना पड़ेगा एंड then उसके बाद फिर आप उसे 2.0 पे अपडेट करोगे। तो पहले अगर आपका कैमरा अभी तक आपने अपडेट नहीं किया है, वो अभी तक ज़ीरो पॉइंट वन पॉइंट सॉरी वो अभी तक 1.0 पे है, तो उसको एक बार आप 1.05 पे अपडेट करिए, उसके बाद 2.0 पे अपडेट होगा। और सेम ऐसा ही FX3 में, अगर आपका FX3 अभी तक 2.0 पे है तो पहले आपको उसे आगे वाले स्टेप पे अपडेट करना पड़ेगा और उसके बाद फिर वो 3.0 पे अपडेट होगा। तो आपको शायद ये प्रोसेस दो बार करना पड़ेगा अगर अभी तक आपने अपने कैमरे को अपडेट नहीं किया है। जैसे आप क्लिक करेंगे, इसका जो ये बायोएस डेटा है वो डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और ये डाउनलोड अभी आपके सामने हो रहा है, ठीक है। और इसको अपडेट करने का प्रोसीजर बहुत सिंपल है। देखिए वेबसाइट पे इटसेल्फ मेंशन हो रखा है। आपको करना क्या है, आपको अपना एक मेमोरी कार्ड लेना है, उसे अपने कैमरे में डाल करके फॉर्मेट करना है और फिर उसे वापस अपने लैपटॉप पे लगाना है। लैपटॉप पे लगाने के बाद आपका जब ये B O D Y body data download हो जाएगा तो वो बॉडी डेटा आपको जो है वो कॉपी पेस्ट कर देना है। जैसे तो आप देखिए मैंने यहाँ पे इसको कॉपी पेस्ट किया हुआ है बॉडी डेटा को, और फिर इस डेटा को मुझे मेमोरी कार्ड को सीधे मेरे कैमरे में लगाना है। कैमरे में लगाने के बाद में कैमरे में लगाने के बाद में मुझे सूटकेस मेन्यू में आना है। सबसे नीचे वाला सूटकेस मेन्यू होता है और वहाँ पे मुझे मुझे वर्जन देखना है और वहाँ पे वर्जन जैसे ही मैं देखूंगा उसके सामने एक ऑप्शन पॉपअप हो जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट। तो उस पर क्लिक करके और मेरा कैमरा रीबूट होगा और वो जो है वो फर्मवेयर को अपडेट कर देगा। तो ये इस तरीके से बेसिकली आप अपने FX3 और 30 को अपडेट करोगे अगर नए वर्जन में अपने कैमरा को उसे अपडेट करना है। Now update करने के बाद में क्या-क्या नए फीचर्स आए हैं वो हम लोग क्विकली जानते हैं।
सो, मैंने अभी मेरे कैमरे को अपडेट कर लिया है और अब मैं आपको जो है वो क्विकली स्क्रीन पे ले चलता हूँ और दिखाता हूँ कि क्या-क्या फीचर्स का जो है इसके अंदर चेंज आया है। तो अभी यहाँ पे मैंने जो है वो FX30 रखा हुआ है, 3 से जो है मेरी मास्टर वीडियो भी रिकॉर्ड हो रही है। सो अगर आप FX30 को अपडेट करेंगे और मेन्यू में जाएंगे अपडेट करने के बाद में, तो मेन्यू में जाने के बाद में आपको अपने वर्जन को चेक करना है और यहाँ डिस्प्ले सेटिंग्स में, sorry not display settings, suitcase menu में वर्जन में as you can see that it is as of now on version 2.0 और अगर आप FX3 में रहेंगे तो it should be on 3.0। ठीक है, होने के बाद में आप मेन्यू से बाहर आ जाइए और आपको अब मैं दिखाता हूँ क्या क्या चीज़ों का चेंज आया है। देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट चेंज आया है that is into file format, और अब आपको जो है ये ऑप्शन देता है एडिशनल एक और कोडैक का, that is XAVC I, जिसमें आप DCI 4K shoot कर सकते हो। सो ये नया कोडैक है which is kind of give you seventeen is to nine aspect ratio directly inside the camera, and this is an amazing update. और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आप इसके अंदर 50 फ्रेम, 25 फ्रेम और ट्रू 24 फ्रेम्स तक शूट कर सकते हो। सो, अभी तक इस कैमरा में ट्वेंटी, uh, 23.98 तक FPS पे शूट कर सकते थे, which is not two twenty, true 24। और बहुत सारे लोगों का फीडबैक था इसको लेकर कि ट्रू 24 FPS होना चाहिए, क्योंकि सिंक करने में मुश्किल आया, मुश्किल होती थी जब मल्टीपल कैमरा से शूट किया जाता था। But now it does to 24 FPS which is kind of very very important. साथ में आप DCI में 4K 50 और 4K 25 FPS तक शूट कर सकते हो, which is kind of a great guys. आपको DCI यानी 4096 वाला जो रेजोल्यूशन है, 4096 जो 2160, वो इसके अंदर आपको बिल्ट इन मिल रहा है। तो एक सबसे बड़ा मेजर अपडेट है इस कैमरे के अंदर। दूसरा, अगर आप let's take an example FX3 use करते हो तो आपको ब्रीथिंग कंपनसेशन का ऑप्शन मिल जाता है। सो, अभी FX30 में ये जो फीचर है ये शुरू से था, और let me take you, so आप यहाँ आएंगे लेंस करेक्शन के अंदर, लेंस कॉम्पनसेशन के अंदर, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा that is breathing compensation. आप इसको ऑन ऑफ करोगे तो ये जो है वो हल्का सा क्रॉप ऐड करेगा इन योर फुटेज। और एक और जो मैं अगर आपको दिखाऊं अभी एग्जैक्टली चला के ब्रीथिंग कंपनसेशन होता क्या है, if I keep my camera on manual, थोड़ा सा हल्का सा ISO increase कर देता हूँ, एंड अभी अगर मैं ब्रीथ कंपनसेशन को ऑफ करूँ सबसे पहले, एक second, let me off it, and आप चीज़ एक, एक, एक कॉर्नर्स में देखिएगा, जैसे देखिए अगर ये, ये कैटल रखी हुई है, ठीक है, इसके कॉर्नर में देखने ना आपको एक ब्रीथ दिखेगा बहुत ज़्यादा। ये बेसिकली अगर आप टेलीफोटो लेंसेज और बहुत वाइड लेंसेज में होते हो तो you might notice this breathing. और अगर आप इसे ऑन कर दोगे, ठीक है, तो मैंने अगर इसको ऑन कर दिया तो ये बिल्कुल जो कॉर्नर का ब्रीथ होता है वो ख़त्म कर देगा। It's try to mimic your camera as a cinema camera. तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है इस फीचर का, जो कि FX3 में ऑलरेडी डला डला आता है। Now F X thirty, sorry F X thirty में इट इज़ देयर जब से कैमरा लॉन्च हुआ है इंडियन मार्केट में, और नाउ अभी जो है वो FX3 में भी इन लोगों ने चीज़ ऐड कर दी है, which is kind of really really good. बहुत सारे लोग इसके बारे में क्वेश्चन पूछ रहे थे, मेरा भी खुद का एक क्वेश्चन था, नाउ वो यहाँ पे सॉल्व हो गया है। उसके बाद एक और जो मेजर अपडेट आया that is to the file sequence. अगर मैं फाइल में जाऊँ और फाइल सेटिंग्स में जाऊँ, अब मैं यहाँ पे camera ID, reel, reel number plus camera position, ये सब कुछ जो है वो सेट कर सकता हूँ। तो अभी तक क्या था कि यार अगर आप सोनी अल्फा 7 कैमरा चला रहे थे तो फाइल नेम और ये जो है उनका सीरियल का काउंट रीसेट कर सकते थे, ठीक है। बट यहाँ पे आप कैमरा आईडी, रील नंबर और साथ साथ में कैमरा पोजीशन, ये तीनों चीज़ें भी ऐड की जा सकती है, जो कि FX6 और FX9 में ऑलरेडी से पहले से ही ऑप्शन थे, बट नाउ अब FX3 और 30 में भी ऐड कर दिए गए हैं। तो this is a good feature actually. अगर सपोज करो आप शूट में हो, प्रोडक्शन के टाइम पे you want to put a camera ID, you want to keep a name of A और बी और सी, रील नंबर चेंज करना है आपको, कैमरा पोजीशन चेंज करनी है, वो सब कुछ आप ऐड कर सकते हो। ये एक अच्छा चीज़ है, ये सॉर्ट करने के टाइम पे ना फुटेजेस को बहुत ज़्यादा काम आता है। एक और जो मेजर अपडेट किया है कंपनी ने that is anamorphic de squeezing का। तो अभी हाल फिलहाल मेरे पास कोई एनामॉर्फिक लेंस है नहीं दिखाने के लिए, बट I will show you ये कहाँ दिखेगा। आप सूटकेस मेन्यू में चले जाइएगा, सूटकेस मेन्यू में यहाँ पे आप मॉनिटरिंग में आइएगा, डिस्प्ले सेटिंग्स में, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा that is de squeeze anamorphic. इस तरीके से आपको दिखाई देगा एनामॉर्फिक डी स्क्वीजिंग, और आप जो है डी स्क्वीज लगा सकते हो 1.3x का और 2x का। ये काइंड ऑफ एक और बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है फिल्म मेकर्स के लिए, जो कि एक बजट कैमरा में एनामॉर्फिक स्टाइल में वीडियो शूट करना चाहते हैं, एनामॉर्फिक लेंसेज को यूज़ करना चाहते हैं। तो ये एक नया चीज़ इनेबल हो गया है once again for content creators and film makers. अब आप डायरेक्टली डी स्क्वीज कर सकते हो और रिकॉर्ड कर सकते हो एनामॉर्फिक फुटेजेस को using your camera, but you required anamorphic lens. आप स्टैंडर्ड लेंस पे ये चीज़ नहीं कर पाओगे। This is another big update for videographers and content creators. तो ये कुछ तीन चीज़ों का मेजर अपडेट आया है फुटेजेस के अंदर। अ, इसके अलावा एक और जो चीज़ अपडेट हुई है दैट इज़ कि अगर मैं, अ, जैसे इमेज क्वालिटी में अगर एस एन क्यू मोड पे जाऊँ तो एस एन क्यू में मेरे को जो है वो अब ऑप्शन मिल जा रहा है 48 एफ पी एस का भी शूट करने का। सो, अगर आप एस एन क्यू मोड पे हो, आप 48 एफ पी एस पे शूट करना चाहते हो, not on fifty eight, 58 F P S, आप एक वेरिएबल फ्रेम रेट पे जाना चाहते हो विच इज़ 48 एफ पी एस, तो उसका ऑप्शन भी एस एन क्यू मोड में इनेबल हो गया। आप एस एन क्यू मोड में इस फ्रेम रेट को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। एक अपडेट और मैं बताना भूल गया, जब आप इस बेसिकली FX30 और FX3 को अपडेट करोगे तो इसके साथ में जो कनेक्टिविटी है, इमेजिंग एज जो एक सॉफ्टवेयर आता था हम लोगों का इमेजिंग एज मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए, वायरलेस रिमोट बनाने के लिए, उसकी कंपैटिबिलिटी खत्म हो जाएगी। और एक नई ऐप आई है क्रिएटर्स ऐप, वो ऐप बेसिकली इमेजिंग एज को जो है वो रिप्लेस कर रही है। तो इमेजिंग एज के साथ में इसकी कंपैटिबिलिटी खत्म हो जाएगी और फिर वो कंपैटिबिलिटी शिफ्ट हो जाएगी टू दी क्रिएटर्स ऐप। तो अगर आपको कनेक्ट करना हो अपने स्मार्टफोन को with this camera now, then you have to download a new app that is called creator apps, और आपको इमेजिंग एज अनइंस्टॉल कर लेनी चाहिए क्योंकि फिर आपको FX30 और 3 कनेक्ट करने के लिए उसी ऐप की नीड पड़ेगी। और अभी सोनी क्या कर रहा है, ऑलरेडी A7M4 में भी क्रिएटर्स ऐप का सपोर्ट आ गया है और धीरे धीरे करके सोनी जो है जितने भी पुराने कैमराज में इमेजिंग एज की कंपैटिबिलिटी थी वो शिफ्ट होकर क्रिएटर ऐप्स में डालने वाला है, क्योंकि क्रिएटर ऐप्स में और कुछ नई फीचर्स देखने को मिलेंगे इंडियन मार्केट के अंदर सूनर। तो <clears throat> ऑफकोर्स आप एक और ये एक और मेजर अपडेट है, अगर आप फ़ोन से कनेक्ट करना चाहते हो तो you required a creator apps now. So ये कुछ अपडेट थे, आई थिंक आपको ये पसंद आया होगा अपडेट। और आई, अब मुझे बताइए कमेंट बॉक्स के अंदर कि कैसा आपको लगा। Thank you so much guys for watching this, stay tuned and keep shooting.